क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है ABCD एक समांतर चतुर्भुज है। ए बी और सी से जाने वाला वृत्त CD CD को ई पर प्रतिच्छेद करता है। अच्छा, यहाँ पे क्या कह रहा है कि CD आगे क्या कर रहा है, यदि आवश्यक हो तो बढ़ाकर, यानी कहने का मतलब CD को आगे बढ़ाकर हम लोग वृत्त खींचते हैं। चलिए देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पर एक वृत्त ले लेता हूँ, या पहले आप समांतर चतुर्भुज भी खींच सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, या फिर आप इसके अंदर समांतर चतुर्भुज ले लो। ठीक है, चलिए तो मैं इसके अंदर ही समांतर चतुर्भुज यहाँ बना लेता हूँ। ठीक है, कुछ इस तरह से ये आपका समांतर चतुर्भुज हो गया। देख लीजिए, यहाँ पे ए ले लेता हूँ, या फिर यहाँ ए ले लेता हूँ, यहाँ बी ले लेता हूँ और यहाँ सी ले लेता हूँ। देख लीजिए, कह रहा है ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, यहाँ पे डी हो जाएगा। ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, ए बी और सी से जाने वाला वृत्त। चलिए देख रहे हैं, ए बी सी तीन बिंदु से होकर ये वृत्त जा रहा है। तो क्या कह रहा है, यदि आवश्यक है तो बढ़ाकर किसको, CD को ई, ई पर प्रतिच्छेद करता है वृत्त, यानी कि इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ जो एक बिंदु है वह क्या है, ई है। ठीक है, यहीं से वृत्त प्रतिच्छेद कर रहा है। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि AE, देख लो हमें दिखाना है कि यह AE, AE जो होगा इस AD के बराबर होगा, ये हमें साबित करके दिखाना है। चलिए देखते हैं, दिया है ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, ए बी और सी से जाने वाला वृत्त, वृत्त CD की, CD की, CD की बढ़ाई हुई, या आप ऐसे कर सकते हैं कि ए बी और सी से होकर जाने वाला वृत्त बढ़ाई हुई, बढ़ाई हुई भुजा CD को ई पर, देख रहे हैं ना, ई पर, CD को ई तक बढ़ाया गया, ई पर वृत्त प्रतिच्छेद करता है, प्रतिच्छेद करता है। ये हम लोग मान लेते हैं, ये हमारे पास दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, प्रतिच्छेद करता है, ठीक है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि यहाँ जो AE होगा ना वह AD के बराबर होगा, यह AE इस AD के बराबर होगा। इसमें मैं पहले काम करता हूँ, सबसे पहले इसका प्रमाण देखने के लिए मैं इसमें कोणों के नाम देता हूँ ताकि आसानी हो जाए उनको दर्शाने में। मैं यहाँ पर इसे एंगल वन देता हूँ, इसे एंगल टू देता हूँ, इधर वाले एंगल को थ्री देता हूँ और इसको मैं फोर दे देता हूँ, ठीक है। चलिए अब इसके बाद देखिए, हम लोग देख रहे हैं कि ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, तो समांतर चतुर्भुज है तो सम्मुख कोण बराबर हो जाएगा ना, एंगल तीन एंगल चार के बराबर हो जाएगा। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आप पहला समीकरण ले लेते हैं, ठीक है। अब देखिए दूसरा चीज हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर angle three plus angle one, इन दोनों का योग 180 डिग्री हो जाएगा रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से। इसको मैं समीकरण दो ले लेता हूँ। अच्छा, और मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ angle two plus angle four बराबर 180। क्यों हो जाएगा ये समीकरण तीन मानेंगे, क्यों हो जाएगा? क्योंकि ABCE एक चक्रीय चतुर्भुज है और चक्रीय चतुर्भुज में जानते हैं चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग प्रत्येक युग्मों का योग क्या होता है जी, 180 होता है। देख लीजिए ई और ये बी, इन दोनों का योग नहीं हो जाएगा 180, क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज है ना ये आपका A B E, A B C E, ठीक है। चलिए तो यहाँ से लिखेंगे समीकरण दो तथा समीकरण तीन से, है ना, समीकरण दो और समीकरण तीन से देखिए क्या हो जाएगा यहाँ से, ये भी 180, ये भी 180 हो रहा है, तो इन दोनों को बराबर कर देंगे ना, तो हम लिख सकते हैं कि angle three plus angle one बराबर में angle two plus angle four, ठीक है। अच्छा, अब देखो आप समीकरण एक में देखो एंगल तीन एंगल चार के बराबर, तो तीन को हटा के एंगल चार लिख दो और प्लस में एंगल वन बराबर में angle two plus angle four. ये कैसे हुआ, तो समीकरण एक से हमने तीन बराबर में चार रख दिया।
ठीक है? तो यहाँ से एंगल वन एंगल टू के बराबर हो गया। अब फिगर में देखिए, जब ये एंगल वन एंगल टू के बराबर हो गया तो ये ए डी ई एक समद्विबाहु त्रिभुज हो गया। या यूँ कहें कि इस त्रिभुज की जब दो कोण बराबर है तो ये दो सम्मुख भुजाएँ बराबर हो जाएँगी। तो हम लोग लिख सकते हैं कि आपका ए डी बराबर में ए ई या ए ई बराबर में ए डी ठीक है ए ई बराबर ए डी लिखो या ए डी बराबर ए लिखो। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज में त्रिभुज में समान कोणों की सम्मुख भुजाएँ सम्मुख भुजाएँ सम्मुख भुजाएँ बराबर होती है, बराबर होती है। ठीक है, ये आपका प्रमाणित हो गया। समझ गए? Question number.